Hello IGNOU students, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं BHIC 134 का सैम्पल क्वेश्चन आंसर पीडीएफ। इसे आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पीडीएफ कह सकते हैं या फिर इसे आप गैस पेपर भी कह सकते हैं। इस पीडीएफ का उद्देश्य लास्ट टाइम स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स की हेल्प करना है। इसकी मदद से आप अपने एग्जाम को अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। आपको बता दें, इस पीडीएफ में क्वेश्चंस के साथ साथ उनके आंसर्स भी दिए गए हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ये वीडियो पसंद आए तो इसे भी लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए एक एक करके क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को देखते हैं। तो इस एग्ज़ाम में सबसे पहला क्वेश्चन आपसे कुछ इस प्रकार से पूछा जा सकता है, क्या आप यह सोचते हैं कि नवाबों की व्यक्तिगत असफलता के कारण बंगाल में राजनीतिक रूपांतर रूपांतरण हुआ? तो देखिए, ये उस समय की बात कर रहा है इसमें जब British East India Company Bengal में आई थी। तो उससे पहले आप जानते होंगे कि बंगाल में नवाबों का शासन था। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, क्या आप ये मानते हैं कि जो बंगाल के नवाब थे उनकी जो असफलता थी उसके कारण ही वहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का वर्चस्व धीरे धीरे बढ़ते गया और उन्होंने उस पे बंगाल पे अपना स्थापना कर लिया, अपना अधिकार स्थापित कर लिया। क्योंकि जितने भी नवाब थे वहाँ पे जो गद्दी पे बैठे हुए थे, तो उस समय के घटनाक्रम कुछ ऐसे घटित हो रहे थे कि सभी नवाब आम जनता की अनदेखी कर रहे थे और वो इतने कमज़ोर हो चुके थे कि ब्रिटिशर्स जो थे उनमें आपस में फूट डाल देते थे और जितने भी नवाब थे आपस में ही युद्ध करने लगते थे। और इसका फ़ायदा उठाकर जो ब्रिटिशर्स थे, ईस्ट इंडिया कंपनी थे, वहाँ ने बंगाल में अपना स्थापत्य स्थापित कर लिया। इसके अलावा नवाबों को लालच देकर राजनीतिक तौर पे कमज़ोर कर कर इसका फ़ायदा उठाया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। फ्रेंड्स, आपको बता दें, इसमें इस जो जो आप पीडीएफ देख रहे हैं इसका थ्री सेट अवेलेबल है, यानी इसी पीडीएफ में आपको तीन सैम्पल पेपर सेट मिलेगा, बिल्कुल सॉल्व मिलेगा। अगर आप इस पीडीएफ को परचेज़ करना चाहें तो उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन और यहाँ स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है। व्हाट्सअप पे कॉन्टैक्ट करके आप इस सैम्पल पेपर को हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम, जिसमें भी आपका मीडियम जो हो उसमें परचेज़ कर पाएंगे। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन को। तो दूसरा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है कि मिसलों का उदय कैसे हुआ, सिख राज्य व्यवस्था में उनकी भूमिका क्या थी, उसके बारे में बताना है। तो देखिए, मिसलों के बारे में बताना है आपको कि ये उदय इनका कैसे हुआ और जो सिख राज्य व्यवस्था थी उसकी स्थापना में इसका क्या योगदान था, तो इसको आप अच्छे से बताएंगे यहाँ पे। तो इसका आंसर भी आप यहाँ कंप्लीट देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि सामाजिक आर्थिक गतिविधियों के जीवंत केंद्रों के रूप में उभरते क्षेत्रों के संदर्भ में आप 18वीं शताब्दी को कैसे देखेंगे। तो यहाँ आपको 18वीं शताब्दी का विस्तारपूर्वक वर्णन करना है कि 18वीं शताब्दी कैसे जो था सामाजिक आर्थिक जीवन का एक केंद्र बिंदु बना हुआ था, उसके बारे में आप यहाँ पे बताएंगे। तो इसका आंसर भी देख लीजिए। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इस वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब की सेटिंग में जाके इसे हाई पिक्चर क्वालिटी में देखें, तभी आपको ये पीडीएफ क्लियर दिख पाएगा, क्योंकि इसमें थोड़े वर्ड्स जो हैं बहुत छोटे लिखे हुए हैं, इस वजह से आपको क्लियरिटी इशू आ सकता है। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात क्या परिवर्तन हुए। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन जिसे हम भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं या स्वतंत्रता के लिए जो संघर्ष कहते हैं, तो उसके बारे में आपको बताना है कि उसके पश्चात, विद्रोह के पश्चात क्या परिवर्तन हुए, भारत में क्या परिवर्तन देखने को मिले, उसके बारे में आपको यहाँ बताएंगे। तो यहाँ आप इसे ध्यानपूर्वक इस आंसर को भी देख लें। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ आपसे दो शॉर्ट नोट्स दिए गए हैं, मैसूर में युद्ध और सैन्यकरण की भूमिका। तो पहला आपका शॉर्ट नोट्स ये हो सकता है, इसका आंसर भी आप ध्यानपूर्वक देखें, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप चाहें तो, अगर आपको ये क्लियर दिख रहा हो। अगला जो क्वेश्चन हो सकता है वो आपसे रैयतवाड़ी व्यवस्था के बारे में पूछ सकता है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था क्या थी और कैसे इसमें जो लगान वगैरह की जो व्यवस्था थी किस प्रकार की की गई थी, तो इसको भी आप ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। फ्रेंड्स आपको बता दें इस सब्जेक्ट कोड का प्रीवियस ईयर Question Paper भी अपलोड किया गया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स हो सकता है आपका कि उन कारणों का उल्लेख कीजिए जिन्होंने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के को क्षेत्रीय एवं राजनीतिक शक्ति प्रदान करने के लिए प्रेरित किया। तो यहाँ आपको कारण बताने हैं, ऐसे कौन से कारण थे जिसकी वजह से ईस्ट इंडिया जो कंपनी थे भारत में उसको राजनीतिक शक्ति प्राप्त हो पाई। तो कारणों का आप उल्लेख करेंगे कि कैसे जब ब्रिटिशर्स आए थे तो उन्होंने इसके लिए जो है क्या किया। सबसे पहले तो वो एक कंपनी के तौर पे आए, यानी अर्थव्यवस्था के तौर पे आए। उन्होंने यहाँ पे कंपनियाँ स्थापित की, अपनी आर्थिक गतिविधियाँ शुरू की, व्यापार करना शुरू किया और यहाँ की जो नवाब थे, राजा महाराजा थे, उनमें आपस में फूट डलवाई, उनको लालच देकर, और इस तरह से करते करते उन्होंने राजनीतिक शक्तियाँ यहाँ पे प्राप्त कर ली। क्वेश्चन सेवन हो सकता है आपका, उपनिवेशवाद के विभिन्न चरणों की उल्लेख कीजिए। तो उपनिवेशवाद का यहाँ देखिए आप प्रथम चरण यहाँ बताना है कि कौन से चरण में क्या-क्या गतिविधियाँ हुई। उसके बाद यहाँ लिखेंगे इसका द्वितीय चरण, ठीक है, तृतीय चरण ये रहा इसका। तो इसको आप शॉर्ट में भी लिखेंगे, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन ना करते हुए भी, तो भी आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। क्वेश्चन एट हो सकता है आपका कि कांग्रेस की उत्पत्ति का कौन सा सिद्धांत आपको स्वीकार्य लगता है। तो जो कांग्रेस पार्टी का भारत में उदय हुआ था तो उसके बहुत सारे कारण दिए गए। तो ऐसा कौन सा कारण है या कौन सा सिद्धांत है जो आपको सही लगता है कि एक्चुअल में ये सही रीज़न है जिसकी वजह से कांग्रेस पार्टी का उदय हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन हो सकता है आपका, गांधी जी द्वारा अपने आंदोलन में प्रयोग में लाए गए वैचारिक साधनों और तरीकों का संक्षेप में विश्लेषण कीजिए। तो गांधी जी के जो आंदोलन हुआ करते थे उसके बारे में आपसे पूछता है कि ऐसे कौन से साधन इस्तेमाल करते थे। तो उनके आंदोलन जो थे दोस्तों, यहाँ आपने पहले भी पढ़ा होगा इस बारे में कि वो सत्याग्रह करते थे, भूख हड़ताल करते थे, ठीक है। इसके अलावा वो यात्राएं करते थे और उनके आंदोलनों में हमें देखें तो हिंसा का सिद्धांत नहीं मिलता, वो शांतिप्रिय आंदोलन करने पे जोर देते थे। तो यही सब आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन हो सकता है राम मोहन रॉय के विचार के बारे में, और यहाँ एक क्वेश्चन और होगा आपका शॉर्ट नोट, क्योंकि ये क्वेश्चन है तो इसका पार्ट अगला हो सकता है पृथक निर्वाचन मंडल के बारे में। तो ये सभी क्वेश्चंस फर्स्ट सेट का था। अगला सेट भी मैं आपके लिए स्क्रॉल कर देता हूँ, और अगर तीसरा सेट भी अगर आपको ये परचेज़ करना हो तो व्हाट्सएप पे ज़रूर मैसेज करें। Thanks for watching.